जी बच्चों, आज हम पढ़ेंगे how to measure atmospheric pressure. इससे पहले ये जान लीजिए कि atmospheric pressure constant नहीं रहता, बल्कि it keeps on changing, और ये चेंज डिपेंड करती है दो बातों पे। नंबर वन, टेम्परेचर। अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो atmospheric pressure drop हो जाएगा, atmospheric pressure कम हो जाएगा। और atmospheric pressure temperature increase करने से कैसे कम होगा, आपने नोट किया होगा कि जिस दिन गर्मी ज़्यादा पड़ती है उस दिन आमतौर पे आंधी और कभी फिर उसके साथ हल्की फुल्की बारिश भी आ जाती है। इसकी रीज़न क्या होती है? रीज़न ये होती है कि टेम्परेचर की वजह से, हीट ज़्यादा होने की वजह से जिस इलाके में ऐसा होता है वहाँ एयर हीट अप होके, एक्सपेंड होके, लाइट वेट होके, क्योंकि डेंसिटी कम हो जाती है, राइज करती है, ऊपर उठती है और उसकी जगह लेने के लिए इर्द गिर्द के इलाकों से हवा की वो लेयर जहाँ टेम्परेचर कम होता है, जिसकी डेंसिटी कंपैरेटिवली ज़्यादा होती है, वो उस हॉट एरिया की तरफ रश करती है। हम कहते हैं आंधी आ गई। तो जब atmospheric pressure drop होगा, उसके नतीजे में उस इलाके का वेदर डस्टी, स्टॉर्मी और विंडी हो सकता है। इसी तरह से अगर atmospheric pressure लो हो जाए, हीट कम होने की वजह से, टेम्परेचर कम होने की वजह से, तो एटमॉस्फेयर जो है, atmospheric pressure के कम होने से आपका जो एटमॉस्फेयर है वो फेयर हो जाएगा, वेदर जो है वो फेयर हो जाएगा। दूसरा फैक्टर जिस पे atmospheric pressure depend करता है वो हाइट है, एल्टीट्यूड है। सी लेवल पे atmospheric pressure different होता है और जो जो आप हाइट की तरफ जाते हैं atmospheric pressure gradually drop होता जाएगा। सी लेवल पे atmospheric pressure maximum होगा और किसी बुलंद पहाड़ की चोटी पे लाइक के टू के टॉप पे atmospheric pressure कम होगा as compare to sea level. अब इसे मेजर कैसे किया जाएगा? डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनके ज़रिए हम atmospheric pressure को मेजर कर सकते हैं। एक बहुत सिंपल सा इंस्ट्रूमेंट जो है that is called barometer, Torricelli's barometer. इस barometer को डिज़ाइन किया था एक साइंटिस्ट ने जिसका नाम टॉरिसेली था इन 1643। बहुत सिंपल इसकी कंपोजिशन है। आपको एक ग्लास ट्यूब चाहिए 1 metre long. 1 metre long means 100 centimetres.
आपने इस ट्यूब को मरकरी से फिल कर लेना है। इस ट्यूब का एक एंड ओपन होगा, एक एंड क्लोज है, तो आप इसको फिल कर लीजिए मरकरी से। इसके बाद एक डिश में, उस इस डिश को भी आपने मरकरी से फिल किया हुआ है, आप इस ट्यूब को इन्वर्ट कर देंगे, इसको उल्टा देंगे। जब आप इसको उल्टा के उस ट्यूब को डिश के अंदर रखेंगे तो ट्यूब के अंदर मौजूद मरकरी लेवल किसी हद तक फॉल करेगा। और सी लेवल पे अगर ये मरकरी लेवल 76 सेंटीमीटर की हाइट पे आके रुक जाता है, यानी 100 सेंटीमीटर लंबी ट्यूब थी जिसको आपने मरकरी से फिल कर रखा था, जब आपने इस ट्यूब को एक ऐसी डिश के अंदर उल्टाया जिसके अंदर ऑलरेडी मरकरी फिल है, तो मरकरी लेवल ड्रॉप हो गया। और ड्रॉप होते होते अगर ये 76 सेंटीमीटर की हाइट पे ठहर जाता है तो हम ये कहेंगे कि इस जगह इस लम्हे atmospheric pressure जो है वो 76 सेंटीमीटर ऑफ मरकरी है। अगर हम इसको मिलीमीटर्स में कन्वर्ट कर दें तो हम ये कहेंगे कि pressure, atmospheric pressure is 760 mm of Hg. Mm for millimetre, Hg stands for mercury. और अगर ये कॉलम इसे राइज करता है थोड़ा, 76 सेंटीमीटर्स की बजाय सपोज ये 77 सेंटीमीटर हो जाता है, तो इसका मतलब ये होगा कि atmospheric pressure इंक्रीज़ हो रहा है। जब atmospheric pressure इंक्रीज़ होगा तो डिश में मौजूद मरकरी पे एक डाउनवर्ड फोर्स एक्ट करेगी, यानी जो वेट है एटमॉस्फेरिक गैसेस का वो इस मरकरी को डाउनवर्ड प्रेस करेंगे और उसके रिएक्शन में ट्यूब के अंदर मौजूद मरकरी अपवर्ड मूव करेगा। और प्रेशर इंक्रीज जो है वो आप उसको नोट कर लेंगे कि ये 77 है, 78 है या जो भी वैल्यू इसकी आ रही है। अगर atmospheric pressure ड्रॉप हो जाए तो डिश में मौजूद मरकरी पे जो एटमॉस्फेरिक गैसेस का वेट है वो कम हो जाएगा, वो प्रेशर कम हो जाएगा। उसके नतीजे में जो रिएक्शन फोर्स ट्यूब में मौजूद मरकरी पे अमल कर रही है वो कम होगी और मरकरी कॉलम ड्रॉप हो जाएगा। 76 की बजाय it might be 75, it might be 74 या जो भी रीडिंग आएगी। तो इस तरह से हम इस Torricelli's Barometer को इस्तेमाल करते हुए बहुत आसानी से atmospheric pressure मेजर कर सकते हैं किसी भी मुकाम पे। और ये मैंने पहले बताया कि एल्टीट्यूड के मुताबिक ये वैल्यू चेंज होगी। और इसी तरह जब हम atmospheric pressure मेजर कर लेते हैं तो हम ये प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि इस एरिया का वेदर कैसा होगा। अभी हमने स्टार्ट में ये देखा कि अगर atmospheric pressure इंक्रीज़ होता है तो उसकी रीज़न क्या है, अगर atmospheric pressure डिक्रीज़ होता है तो उसकी रीज़न क्या है, और atmospheric pressure इंक्रीज़ होने से और डिक्रीज़ होने से वेदर में जो चेंजेस आती हैं वो क्या है। तो barometer यूज़ करते हुए हम ना सिर्फ atmospheric pressure की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं बल्कि हम वेदर प्रेडिक्शन भी कर सकते हैं। तो Torricelli's Barometer एक इंस्ट्रूमेंट है, ये हमने पढ़ा। नेक्स्ट क्लास में हम किसी और इंस्ट्रूमेंट के बारे में पढ़ेंगे जिसके ज़रिए आप atmospheric pressure को मेजर कर सकते हैं।